हाय फ्रेंड्स, मैं दीपा। आज मैं आपको microgreens कैसे ग्रो करना है और इसका हेल्थ बेनिफिट्स वगैरह क्या क्या है और ये घर पे कितना कैसे हम आसानी से ग्रो कर सकते हैं इसके बारे में बताती हूँ। microgreens घर पे ग्रो करना बहुत इजी है और ये बहुत कन्वीनियंट भी है। आप बहुत आराम से ये घर पे ग्रो कर सकते हैं और इसमें कोई सीजन का भी देखने का जरूरत नहीं होता। ये थ्रू आउट ईयर आपका घर में आराम से उग जाता है, क्योंकि ये फसल बनने तक हमें वेट नहीं करना। एक प्लांट का ना ऐसे दो तीन ऐसे लीव्स होने के बाद हम ये हार्वेस्ट कर लेते हैं, तो उसमें कोई सीजन का देखने का जरूरत नहीं होता। कोई भी सीजन में हम ये बना सकते हैं। और ये चीज बहुत न्यूट्रिएंट्स से भी रिच है। जो भी स्पेशली डाइटिंग वगैरह फॉलो करता है, लो कैलोरी फूड लेना है और या कोई ऐसे डिसीज कंडीशन में भी बहुत हाई न्यूट्रिएंट्स वाला डाइट भी ऐसे लेना है तो वो लोगों के लिए भी ये बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें जो न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल है वो विटामिन ए है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में से बहुत कुछ है और ये विटामिन सी का एक रिच सोर्स है, विटामिन के भी है, विटामिन ई है और मिनरल्स में भी बहुत सारे, जैसे मैंगनीज हो गया, कॉपर हो गया, आयरन हो गया और पोटेशियम और ऐसे बहुत सारी चीजें मिनरल से भी इसमें है। और ये सब चीज आपका अच्छा बोन का हेल्थ के लिए भी और इम्यूनिटी के लिए भी और जो अच्छा ब्लड का लेवल के लिए भी ना बहुत अच्छा होता है। तो ये सब चीजें आप बहुत आराम से घर पे ग्रो करके आपका अपना ही किचन से आपका इसको सीड्स वगैरह भी मिल जाएगा। जैसे ये देख लीजिए, ये लोबिया है, ये दोनों टाइप का लोबिया है इसमें, सफेद और जो ब्राउन कलर का, और ये चना का सीड है और ये मूंग साबुत और ये है मेथी और ये राई है। ये सब हमें बहुत इजीली, वैसे हमें दुकान में अलग से जाने का जरूरत नहीं है इसमें ये खरीदने के लिए, तो ये सब हमारा किचन में इसीलिए अवेलेबल है। और ये सारे जो एडिबल लीव्स है वो सारे आप microgreens बना के ले सकते हैं। उसमें चौलाई का सारे वैरायटी, जो रेड कलर का, वाइट ग्रीन कलर का, और कैबेज फैमिली में सारे आप ऐसे ले सकते हैं। और जैसे रेडिश हो गया, नहीं तो कैरेट, बीट रूट, ऐसे सारे, और रेड कैबेज वगैरह, वो सब विटामिन ई का सब ना बहुत रिच सोर्स है। और जो भी ऐसे मैच्योर प्लांट से कंपेयर करने से microgreens में 40 टाइम्स nutrients ज्यादा होता है। तो ये स्पेशली बच्चों को भी ना ऐसे हम खिलाना बहुत अच्छा होता है। और ये बनाने के लिए भी ना, ग्रो करने के लिए आपको बहुत ऐसे कोई चीजें ऐसे खरीदने का भी जरूरत नहीं है। जैसे ऐसे फूड वगैरह ऐसे पैक होके आता है या आपका जो पॉट का जो नीचे जो रखता है ना ट्रे, वो भी आप यूज कर सकते हैं। नहीं तो ऐसे फ्रूट का जो बास्केट्स है, नहीं तो कोई पुराना टिफिन बॉक्स, कोई भी आप ऐसे यूज कर सकते हैं। अभी इधर जो मैंने लिया है ये स्वीट का जो पैक होके आया था ना, उसका जो नीचे का पोर्शन है, तो इसमें मैंने अभी कोकोपीट भरा है। ऐसे कोकोपीट इवनली ऐसे ना स्प्रेड करके आप उसमें कोई भी ऐसे सीड, अभी मैंने इसमें ये राई का सीड डाला है। राई का सीड ऐसे इवनली आप इसमें स्प्रेड कर सकते हैं। स्प्रेड करके ना बहुत ऐसे पतला सा एक लेयर इसके ऊपर भी ऐसे डाल के दे दीजिए। ऐसे वो सीड सारे ढकना चाहिए। ऐसे थोड़ा डाल के देने के बाद थोड़ा सा आपको ऐसे पानी इसके ऊपर स्प्रे करना है। आ, देख लीजिए सारे सीड्स थोड़ा ऐसे ढक के होना चाहिए, नहीं तो वो ऊपर से ना थोड़ा ड्राई होके उसका जर्मिनेशन नहीं होगा। तो ऐसे आपको वो करके पूरा स्प्रेड करके ये बस ऐसे पानी थोड़ा स्प्रे करके देना है। ये अगर थोड़ा ड्राई हो रहे तो आपको वैसे आपको पता चलेगा आपको उधर का क्लाइमेट के हिसाब से इसमें पानी देना है। एकदम ड्राई नहीं रहना चाहिए, क्योंकि एकदम ड्राई होगा तो वो सीड का जर्मिनेशन इतना अच्छे से नहीं होगा। जैसे इसका जर्मिनेशन हो जाएगा उसके बाद आप ये बाहर ऐसे धूप में रख सकते हैं। अगर आपके घर पे अच्छे से धूप नहीं आता है तो कोई भी ऐसे विंडो का साइड में या अच्छे से जहां से लाइट मिल सकता है ऐसे एरिया पे आप रख सकते हैं। और ये seven to twenty one days के अंदर आप हार्वेस्ट भी कर सकते हैं। तो अगर एक बैच खत्म होके दूसरा बैच आप साथ साथ बनाते रहेगा तो आपको हर एक डे में microgreens का थोड़ा थोड़ा ऐसे लेने के लिए मिलेगा। और जैसे मैंने बोला ये ग्रो करने के लिए बहुत इजी है। अभी जैसे मैंने ये कोकोपीट में ग्रो किया है, ये बहुत इजीली आप मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हैं। आ, मेरा ये देख लीजिए, ये मिट्टी भी है इसमें और कोकोपीट भी मिला के मैंने ये ग्रो किया है इसमें। आ, नहीं है तो आप ऐसे सिर्फ टिश्यू पेपर भी रख के आ, वो उसमें मॉइस्चर थोड़ा ऐसे मेंटेन करना होता है, आपको बीच बीच में स्प्रे करके देना होगा। आ, नहीं तो ये थोड़ा कुछ दिन के लिए ऐसे ढक के रखे, रखेगा तो तभी उसमें मॉइस्चर मेंटेन रहेगा, तभी उसमें जर्मिनेशन थोड़ा अच्छे से जल्दी हो जाएगा। कोई ऐसे नीचे होल वाला ऐसे बास्केट टाइप का कुछ लेके वो एक पानी वाला ऐसे ट्रे लेके ना उसमें डिप करके रख सकता है। फिर वो सीड्स आप उसमें डालेगा तो बिना मिट्टी का या बिना ऐसे कोकोपीट का भी बहुत आराम से उसमें टिश्यू पेपर भी ऐसे कुछ भी यूज करने का जरूरत नहीं होता। वो पानी से जितना पानी चाहिए उनको वो प्लांट अपने आप ले लेगा, क्योंकि उसका रूट ऐसे नीचे को ग्रो होके पानी में टच हो जाता है। तो जितना पानी प्लांट को लेना है तो उसमें से लेके वो अपने आप ग्रो होता है और बहुत आराम से आपको उसमें से भी ऐसे हार्वेस्टिंग कर सकता है। तो यही सब है जो micro greens के बारे में बोलना है। बहुत ही रिच इन nutrients है। वैसे हम लोग ये सब चीजें बहुत इग्नोर करते हैं, मतलब हेल्थ बेनिफिट्स वगैरह ना जो प्लांट से जो हमें मिलता है हम इतना नहीं देखते, मतलब कुछ भी ऐसे खाना है बस वही देखते हैं, लेकिन आपका डाइट में आप बहुत अच्छे से कॉन्सेंट्रेट करेगा तो बहुत अच्छा एक इम्यूनिटी आपको मिल सकता है। ये देखिए मैंने ये अभी हार्वेस्ट किया था। आ, वैसे देखने में बहुत फ्रेश लग रहा है। वैसे आ, ऐसे चीजें ना एकदम फ्रेश आप खाने से ना हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। आ, जो भी ऐसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स वगैरह इतना पसंद नहीं करते उनको इतना अच्छा नहीं लगेगा, फिर भी आ, अगर हेल्थ बेनिफिट अगर देखा जाए तो इसमें बहुत अच्छा है आपका बॉडी के लिए, तो वो समझ मतलब सोच के भी आप लोग ऐसे खा सकते हैं।
और ये आप सलाद के साथ भी बहुत इजीली ऐसे रो भी खा सकते हैं, नहीं ये तो ऐसे कोई भी वेजिटेबल्स के साथ भी ऐसे डाल के हम ले सकते हैं। अभी देखिए ये मैंने ऑलरेडी दाल बनाया था और उसमें ऐसे छोटा छोटा पीस काट के ऐसे डाल दिया और ये ऑलरेडी ये उबल रहे हैं, बस दो तीन बार ऐसे बस थोड़ा हिला के ये थोड़ा हल्का कुक होने के बाद ऐसे एक दो सेकंड ही मैंने उबाला होगा, फिर निकाल दिया। और ये पराठा भी बना के आप बच्चों को आराम से खिला सकते हैं।
microgreens nutrients का बहुत रिच सोर्स है, तो सभी बहुत इजीली ट्राई कर सकता है ये अपना घर पे। वैसे कोई भी सीड्स के लिए भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे कोकोपीट आपको ऑनलाइन भी बहुत इजीली मिल जाएगा। ये नहीं है तो आप वैसे पानी में भी ये ऐसे बास्केट ऐसे नेट टाइप का रख के ग्रो कर सकता है। बहुत इजी है, मतलब आपको अलग से कुछ लेने के लिए कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। तो सभी ट्राई कर लीजिए। Thank you so much, thanks for watching.